इसी बीच एक और बड़ी खबर Rewa से सामने आ रही है। Rewa में दलित युवक के साथ बर्बरता की गई है। गंगतीराल में दलित युवक के साथ मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया है। पहले युवक को जूतों की माला पहनाई गई, जूतों की माला पहनाकर उसका जुलूस निकाला गया। मामला दर्ज किया गया है, आरोपियों की तलाश फिलहाल की जा रही है। तो Rewa से ये बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। दलित युवक के साथ यहां पर बर्बरता की तस्वीर सामने आई है। गंगतीराल में दलित युवक के साथ मारपीट की गई। पहले युवक को जूतों की माला पहनाई गई और जूतों की माला पहनाकर उसका जुलूस निकाला गया। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया गया है और आरोपी की तलाश लगातार की जा रही है। सोहागी थाना क्षेत्र के गंगतीरा का यह पूरा मामला बताया जा रहा है। तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं किस तरीके से युवक को सबसे पहले जूतों की माला पहनाई जाती है, उसके बाद जुलूस उसका निकाला जाता है और जुलूस निकालने के बाद फिलहाल मामला दर्ज कर लिया गया है।
देशपाल सिंह रिपोर्ट करने आए तो उस पर मुकदमा कायम हुआ। तफ्तीश होने के बाद इनको नोटिस दी गई इंद्रजीत माझी को न्यायालय पेश होने के लिए। तब उसने बताया कि एक फोटो दिखाया कि बोले साहब ये एक दिन पहले मुझे बुलाए थे जिस दिन झगड़ा हुआ उसके, और अपने घर में जो है चोरी का आरोप लगा करके गाली गलौज किया और हमें जूतों की माला पहनाकर फोटो उतारा था। उस फोटो को जब दिखाया तो थाना प्रभारी ने उनके खिलाफ देशपाल सिंह और रिंकू और उसके जो भतीजे लड़का है हरिओम, उसके खिलाफ मुकदमा पंजीबद्ध कर दिया।
और चलिए अधिक जानकारी के साथ सहयोगी राज पांडे इस वक्त जुड़ गए हैं। राज, क्या जानकारी मिल पा रही, कितने युवक थे लगभग जिन्होंने इस तरीके की बर्बरता की दलित युवक के साथ, और पुलिस की कार्रवाई अभी तक कहां तक पहुंची है?
बिल्कुल बताना चाहूंगा कि ये जो पूरा मामला है सोहागी थाना क्षेत्र स्थित गंगा तीरा गांव का है। ये चौथा क्षेत्र में पड़ता है और यहाँ के ही इंद्रजीत माझी हैं जिनका विवाद तेईस जून को हुआ था, वहीं के देशपाल सिंह और उनके भतीजे रिंकू सिंह के साथ। तो इसमें क्या हुआ कि तेईस जून को इंद्र इंद्रपाल माझी को रोहित सिंह और उनके भतीजे रिंकू सिंह अपने घर बुलाए और घर बुलाने के बाद इनको गाली गलौज किया और इनके साथ मारपीट की और जूतों की माला पहनाकर इनको गांव में घुमाया था। सूचना की पूरी जानकारी पुलिस को दी गई थी और पुलिस ने इसकी जांच की। जांच में सब कुछ स्पष्ट पाया गया। आ, पुलिस ने इनको न्यायालय में पेश होने के लिए नोटिस भी भेजा है। हालांकि जो आरोपी है वो भी फरार है और मामला पंजीबद्ध कर लिया गया है।
राज, आरोपी के परिजनों से कुछ जानकारी मिल पाई है उसके लोकेशन को लेकर, और पुलिस किस तरीके से तलाश कर रही है?